आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। तो आज मैं लेके आया हूँ आप सभी को हिंदी का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, श्रम विभाजन और जाति प्रथा पाठ बाबा साहेब के किस भाषण का संपादित अंश है? Who are Shudras, annihilation of caste, genesis of development, the caste in India. तो इसका जो फाइनल आंसर होगा the caste in India first answer हो जाएगा, सॉरी सी ऑप्शन हो जाएगा, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन है कि श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक कौन है? श्रम विभाजन और जाति प्रथा के लेखक है हमारे भीमराव अंबेडकर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ? तो जन्म हुआ चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चार, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म किस राज्य में हुआ? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म हिमाचल मध्य प्रदेश महू में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर पाँच, भीमराव अंबेडकर की मृत्यु कब हुई थी? तो भीमराव अंबेडकर की मृत्यु हुई थी दिसंबर उन्नीस सौ छप्पन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भीमराव अंबेडकर को चिंतन और रचनात्मक मुख्यतः कितने प्रेरक व्यक्ति हैं? तो इनके मुख्यतः आपका तीन प्रेरक व्यक्ति हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर किस वर्ग के परिवार में जन्म लिए थे? पिछड़ा, समान, दलित वर्ग, मध्यम वर्ग। तो इसका आंसर हो जाएगा दलित वर्ग में उनका जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर आठ, जातिवाद के पोषकों द्वारा श्रम विभाजन किसका दूसरा रूप माना गया है? जातिवाद के पोषकों द्वारा श्रम विभाजन किसका दूसरा रूप माना गया है? तो जाति प्रथा का। जातिवाद, जाति प्रथा का ही दूसरा रूप माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नौ, जाति प्रथा किस प्रकार का श्रम विभाजन है? तो अस्वाभाविक है। जाति प्रथा अस्वाभाविक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर दस, जाति प्रथा के अनुसार श्रम विभाजन का आधार क्या है? तो जाति प्रथा के अनुसार श्रम विभाजन का आधार जो है आपका पैतृक पेशा है।
Next question, question number ग्यारह, श्रम विभाजन और जाति प्रथा शीर्षक किसके द्वारा हिंदी में रूपांतरित है? तो ललई सिंह यादव, ललई सिंह यादव हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर बारह, जाति प्रथा मनुष्य के पेशे को किस प्रकार प्रभावित करती है? तो यह मनुष्य को जीवन भर एक ही प्रकार के पेशे में बांध कर रखती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, विडंबना का स्वरूप क्या है? तो विडंबना का स्वरूप है आपका उपहास या अवलंबन, तो इसका हो जाएगा उपहास। ऑप्शन तेरह क्या बी हो जाएगा। सच्चे लोकतंत्र का पर्याय जाति प्रथा, सुशासन, भाईचारा, कानून, तो भाईचारा होना चाहिए, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भीमराव अंबेडकर के प्रेरक के क्या क्या नाम थे? बुद्ध, कबीर और ज्योतिबा फूले। आपका ऑप्शन हो जाएगा सी ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर आपके पास सोलह है, बाबा साहेब अंबेडकर संपूर्ण वांग्मय नामक की पुस्तक कितने खंडों में प्रकाशित किया? तो टोटल इक्कीस खंड था, आपका ऑप्शन हो जाएगा सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, लाहौर, लाहौर का वार्षिक सम्मेलन कब हुआ था? तो ऑप्शन हो जाएगा बी ऑप्शन 1936। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर अठारह, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की रचनात्मक प्रेरक व्यक्ति कौन थे? तो प्रेरक व्यक्ति थे आपका ज्योतिबा फूले। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, नेक्स्ट क्वेश्चन देख रहे हैं, किसके प्रोत्साहन पर बाबा साहेब उच्चतर शिक्षा किए? तो बड़ौदा नरेश, इसका आंसर होगा बड़ौदा नरेश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, बुद्धा एंड his धम्म के लेखक कौन है? बुद्धा एंड his धम्म के लेखक कौन है? बुद्धा एंड his धम्म के लेखक जो हैं भीमराव अंबेडकर या महात्मा गांधी या बिरजू महाराज, तो आपका हो जाएगा आंसर भीमराव अंबेडकर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भीमराव अंबेडकर की रचना कौन कौन है? The rise and fall of the Hindu women, Sant Parampara साहित्य, विचार वितर्क, भारतीय लोक, तो ये आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, आपका ये ऑप्शन हो जाएगा the rise and fall of the Hindu women.
क्वेश्चन नंबर बाईस, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के अनुसार जाति प्रथा श्रम विभाजन के साथ साथ किसके विभाजन का रूप लिए हुए है? तो श्रमिक विभाजन, दलित विभाजन, सभ्यजनों का विभाजन, कुछ श्रम विभाजन। तो आपका आंसर हो जाएगा दलित श्रमिक विभाजन हो जाएगा, सॉरी कुशल व्यक्ति का विभाजन, कुशल व्यक्ति का विभाजन होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर तेईस, भारत की जाति प्रथा की विशेषता क्या है? तो यह श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन कर देती है, यह श्रमिकों का अस्वाभाविक विभाजन कर देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चौबीस, जाति प्रथा स्वाभाविक श्रम विभाजन नहीं है क्योंकि यह मनुष्य की रुचि पर आधारित है, यह पैतृक पेशा से संबंधित नहीं है, इससे मनुष्य सहजता से रोजगार युक्त हो जाता है, यह मनुष्य की रुचि पर आधारित नहीं है। यह मनुष्य की रुचि पर आधारित नहीं है। यह आपका ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। लेखक आज के उद्योगों में गरीबी और उत्पीड़न से भी बड़ी समस्या किसे मानते हैं? ऑप्शन है निर्धारित कार्य को रुचि के साथ व्यवस्था पूर्वक करना, अनुभवहीनता, कार्य कुशलता का अभाव, एकता का अभाव। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एकता का अभाव जो होता है, सॉरी, निर्धारित कार्य को रुचि के साथ व्यवस्था पूर्वक करना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, कौन सी व्यवस्था मनुष्य के प्रशिक्षण अथवा उसकी निजी क्षमता का विचार किए बिना उसके पेशा को निर्धारित कर देती है? बताइए तो इसकी जाति प्रथा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक मनु किसे कहा गया है? तो आधुनिक मनु मनु डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को कहा गया है। संचारित का शब्द क्या होता है? तो संचारित का अर्थ होता है प्रवाहित। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक की दृष्टि में विडंबना की बात क्या है? जातिवाद के पोषकों की कमी नहीं है, जातिवाद के पोषक नगण्य है, आर्थिक दृष्टि जातिवाद उचित है, जातिवाद के पोषकों की कमी नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह कि लेखक की दृष्टि में आदर्श समाज कैसा होना चाहिए जिसमें ये तीनों गुण होनी चाहिए, स्वतंत्रता, समानता और भातृत्व। लेखक बेरोजगारी का प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण किसे मानते हैं? तो जाति प्रथा को मानते हैं। आपका ऑप्शन हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्या कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? तो महू मध्य प्रदेश में हुआ था। ऑप्शन ए हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया? तो उज्जवल भारत, बहिष्कृत भारत या पुरस्कृत भारत, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, बहिष्कृत Bharat. Next question question number चौंतीस, भारतीय संविधान के निर्माता के रूप में हम किसे मानते हैं? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर है क्या कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का वांग, वांग्मय हिंदी के कितने खंडों में प्रकाशित हुआ? तो पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस, इक्कीस खंडों में प्रकाशित हुआ। इसका ऑप्शन हो जाएगा इक्कीस, ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आधुनिक सब समाज कार्य कुशलता के लिए किसे आवश्यक मानता है? श्रम विभाजन, धन विभाजन, जन विभाजन, जाति विभाजन। तो आपका ऑप्शन होगा श्रम विभाजन, नहीं सॉरी जाति विभाजन ना, ना श्रम विभाजन ही सही है, यानी श्रम विभाजन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पिता का क्या नाम था? रामदेव सकपाल, रामजी सकपाल, रामकिशन राधे राम, रामजी सकपाल, रामजी सकपाल, रामजी सकपाल आपका ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कर है क्या, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का माता का क्या नाम था? तो रानी बाई, कुंती बाई, शीला बाई, भीमा बाई। तो इनका आंसर हो जाएगा भीमा बाई, ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। करे क्या डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने पीएचडी की उपाधि कब प्राप्त की? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पीएचडी की उपाधि उन्नीस सौ सोलह ईस्वी में प्राप्त की। Next question, the caste in India where mechanism किसकी रचना है? तो ये भी है भीमराव अंबेडकर का रचना है। मूक नायक अखबार है, पत्रिका है या पुस्तक या कहानी संग्रह है? तो ये मूक नायक एक पत्रिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, आधुनिक सब समाज में कार्य कुशलता के लिए किसको आवश्यक माना गया है? जाति प्रथा, कार्य कुशलता, वन विभाजन विभाजन। तो याद रखें कि जाति प्रथा को माना गया है, श्रम विभाजन को माना गया, सॉरी श्रम विभाजन को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जाति प्रथा भारत में क्यों एक प्रमुख कारण बनी है? तो बेरोजगारी का एक प्रमुख कारण बनी हुई है। बाबा साहेब का विख्यात भाषण इसमें से कौन सा? भारत ऑफ भारत भक्त ऑफ कास्ट, नकेंद्र Prabhat, annihilation of caste, C option हो जाएगा आपका।
भीमराव अंबेडकर ने निम्न में से किसकी रचना की है? बोलना। जाति प्रथा और श्रम विभाजन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। श्रम विभाजन जाति प्रथा गद्य की कौन सी विद्या है? तो निबंध है। नेक्स्ट सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, सभ्य समाज श्रम विभाजन के लिए किसको आवश्यक मानता है? कार्य कुशलता को, जाति प्रथा, वन विभाजन, ये ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका किसकी है? तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की है, ऑप्शन ए होगा। इस तरह हमारा टोटल फ़र्स्ट प्रश्नावली का एक चैप्टर समाप्त होता है, ठीक है।